किसी को फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किस हालत में जी रहे हैं, आप खुद ही अपने हालत को बदलेंगे। Welcome welcome to sociology study. दोस्तों, सोशलॉजी स्टडी प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। और आज का हमारा इमाइल दुर्खीम का ये थर्ड लेक्चर है। दो लेक्चर ऑलरेडी डिस्कस हो चुके हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया है, उसको देखना चाहें तो आप देख सकते हैं। इस लेक्चर में हम इमाइल दुर्खीम का प्रकार्यवाद देखेंगे और देखेंगे आगे प्रकार प्रकार्यवाद पर क्या क्या विचार दिए हैं। ये इनके पॉइंट हैं। दुर्खीम के प्रकार का धर्म, अपराध एवं श्रम विभाजन और धर्म का प्रकार और अपराध का प्रकार, श्रम विभाजन का प्रकार, इन पर हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी पहुंच सके। और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि आपके साथ साथ उनकी भी प्रिपरेशन बहुत ज़रूरी है। ये स्टार्ट करते हैं इमाइल दुर्खीम का प्रकार्यवाद, functionalism of Durkheim. समाजशास्त्र में प्रकार्यवाद यानी फंक्शनलिज्म का सर्वप्रथम प्रयोग हमारे स्पेंसर साहब ने किया था, किंतु इसे अगर वैज्ञानिक रूप से प्रतिष्ठा दिलाने का श्रेय इमाइल दुर्खीम का है। इन्होंने अपनी रचना the division of labour in society यानी कि पुस्तक है, तथा दूसरी पुस्तक है the rules of sociological method में प्रकारवाद की विवेचना की है, मतलब प्रकारवाद का उल्लेख किया है। ये भी दो बुकें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि ये नेट में कई बार पूछी जा चुकी हैं आपके, तो ये बुक को नोट कर लेना। और इन्होंने समाजशास्त्र में विश्लेषण की विधि को प्रकारवाद माना। दुर्खीम के अनुसार, दुर्खीम की बात करें तो प्रकार का अर्थ है किसी भी इकाई या उससे संबंधित व्यवस्था को बनाए रखने में दिए जाने वाला योगदान, यानी कि कोई भी इकाई उसको व्यवस्था को बनाए रखने के लिए जो योगदान देते हैं उसको हम प्रकारवाद कहते हैं। यानी कि प्रकारवाद मतलब देखने का एक तरीका, नज़रिया, ये थ्योरी है, क्योंकि जो रिसर्च स्कॉलर वो तरीके रिसर्च करते हैं, प्रकारवाद तरीका का रिसर्च करके हैं, स्ट्रक्चर फंक्शनलिज्म करते हैं। और दुर्खीम के अगर कथन की बात करें तो प्रकारवाद पद्धति का उद्देश्य किसी भी समूह, समाज या संगठन और संस्कृति की इकाइयों को ज्ञात कर उनके प्रकारों को बताता है, उनके अध्ययन करके उनके प्रकारों को बताता है कि कौन सा कौन सा कार्य है। दुर्खीम का मत था कि प्रकार शब्द का प्रयोग दो अर्थों में किया जाता है। पहला था इनका फर्स्ट पॉइंट है, इसका प्रयोग जीवन देने वाली गतिविधियों की व्यवस्था के रूप में किया जाता है। इसके परिणामों से कोई तात्पर्य नहीं रहता, इसका परिणाम से कोई भी तात्पर्य नहीं है। और सेकंड है इनका दूसरा प्रयोग है संपूर्ण व्यवस्था में उनकी आवश्यकता के रूप में किया जाता है, ओवरऑल पूरी व्यवस्था है उसके लिए किया जाता है।
और इमाइल दुर्खीम की बात करें दोस्तों तो इमाइल दुर्खीम ने समाज को एक जीवधारी की भांति माना था। जिस प्रकार शरीर को जीवित रखने के लिए हम, जिस प्रकार मनुष्य को जीवित रहने के लिए हवा पानी की आवश्यकता होती है हम सभी को, वैसे ही अगर हमें समाज को, सोसाइटी को जिंदा रखना है तो उसके लिए कुछ न कुछ आवश्यकताएं होंगी। जी समाज की आवश्यकताओं की पूर्ति जिन गतिविधियों से हो, होती है उन्हें ही उसका प्रकार कहते हैं। परिवार है, धर्म है, आपका नातेदारी है, राजनीतिक संगठन है तथा आर्थिक संगठन सामाजिक व्यवस्था को चलाने में अपना योगदान देते हैं, वही उनका प्रकार है। इमाइल दुर्खीम ने प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष प्रकारों की अवधारणा का भी को भी विकसित किया है। और अब देखते हैं इमाइल दुर्खीम के प्रकार, धर्म, अपराध एवं श्रम विभाजन। और इमाइल दुर्खीम ने प्रकार को स्पष्ट करने के लिए धर्म, अपराध और श्रम विभाजन का प्रयोग किया था। इन्होंने एग्जाम्पल के तौर पर समझ सकते हैं। वे कहते हैं कि प्रत्येक सामाजिक घटना का कोई ना कोई प्रकार होता ही है, अर्थात सामाजिक व्यवस्था की स्थापना में कुछ ना कुछ योगदान देने की आवश्यकता होती है। और नेक्स्ट है धर्म का प्रकार, रिलीजन ऑफ functionalism. दुर्खीम ने धर्म के प्रकारों का भी उल्लेख किया है और इसके लिए उन्होंने ऑस्ट्रेलिया की अरुंटा जनजाति का अध्ययन किया था। अरुंटा जनजाति का अध्ययन कितने किसने किया था मित्रों? तो ये आपके इमाइल दुर्खीम ने किया था। और प्रकार को ढूंढा। इमाइल दुर्खीम के अनुसार धार्मिक धारणाएं सामाजिक जीवन में मजबूत कारण प्रदान करती हैं। सामाजिक व्यवस्था की मांग यह है कि व्यक्ति अपने अंदर समाज का अनुभव करे। सामाजिक व्यवस्था की यह मांग है कि व्यक्ति है वह खुद ही अपने अंदर अनुभव करे समाज को, समाज पर अपनी निर्भरता अनुभव करे और अपने उन दायित्वों को समझे जो समाज की दृष्टि से मौलिक हैं। यानी कि व्यक्ति जो है वह समाज में रह कर के समाज के दायित्वों को समझे कि कौन कौन से हमारे दायित्व हैं, कौन सा हमें कार्य करना है, वही मौलिक उनकी दृष्टि है। और धर्म इस रूप में व्यक्ति की चेतना जागृति कर व्यक्ति के सम्मुख यह स्पष्ट कर देता है कि वह पूर्णतः समाज पर निर्भर है। ठीक है दोस्तों। और नेक्स्ट है अपराध का प्रकार। इस पर देखते हैं इमाइल दुर्खीम का क्या विचार है। इमाइल दुर्खीम ने कहा था कि अपर, अपराध के प्रकार को प्रकारवाद में अपराध प्रकार भी उल्लेख किया है। इसे ये सामाजिक विकृति मानते हैं। उनका मानना था कि समाज में सामाजिक एकीकरण तथा समाज में विघटन की प्रवृत्ति के कारण मौजूद होते हैं। यानी कि उनका इमाइल दुर्खीम का मानना था कि समाज में जो सामाजिक एकीकरण है तथा सामाजिक में समाज में जो घटनाएँ जो घटती हैं उनकी प्रवृत्ति का कारण मौजूदा अपराध का ही प्रकार है। इसके द्वारा ही इसका अध्ययन किया जाता है। और विघटन और अलगाव की प्रवृत्ति सामाजिक विकृति अपराध जैसे प्रकार को भी प्रोत्साहित करती हैं कहीं ना कहीं। इनका मानना था कि समाज में दो प्रकार के नियम पाए जाते हैं। फर्स्ट आपका नियम है दमनकारी नियम होता है जो प्रतिक्रिया को जन्म देता है, क्योंकि अपराध सामूहिक अंतःकरण के लिए आघात होता है। वही अगर हम दूसरी बात करें तो दूसरा नियम प्रतिबंधात्मक होता है, जो किसी गलत कार्य करने पर व्यवस्था को बनाए रखता है। यह नियम सहकार्यता सहकार्यात्मक होता है। इस प्रकार दुर्खीम बताते हैं कि जो लोग कुछ सामाजिक नियमों से अप्रसन्न होते हैं, कुछ लोग होते हैं, व्यक्ति होते हैं जो सामाजिक नियमों से अप्रसन्न होते हैं, मतलब प्रसन्नता नहीं होती है, वे समाज को बदलने की कोशिश करते हैं, जिससे अराजकता फैलती है। क्योंकि कुछ लोग होते हैं सोसाइटी को को वो अपने रूप नहीं, मतलब वो सोचते हैं कि इसमें कुछ और बदलाव होना चाहिए, तो वही अराजकता को जन्म देती है। तो समाज में अब वो ज़रूर होता है, कोई ना कोई प्रकार होता ही रहता है, क्योंकि सोसाइटी एक सी तो नहीं रहती है, स्तर बदलती रहती है, चेंज होती रहती है। और नेक्स्ट पॉइंट है इनका सामाजिक श्रम विभाजन के प्रकार। इसको देखते हैं दुर्खीम ने क्या कहा था। तो इमाइल दुर्खीम ने अपनी पुस्तक में श्रम विभाजन के प्रकारों का भी उल्लेख किया था। श्रम विभाजन समाज में दो कार्य करता है। और हाँ दोस्तों, ये बतानी है कि इन्होंने इमाइल दुर्खीम ने जो श्रम विभाजन का प्रकार है, इनकी कौन सी पुस्तक है, वो कौन सी बुक है, इसमें इनका उल्लेख है श्रम विभाजन का। और आगे देखते हैं, एक तो यह है कि व्यक्ति व्यक्तियों एवं समूह से अलग अलग प्रकार से उनके कार्यों के आधार पर विभाजित करता है। इससे समाज को विशेषज्ञों की सेवाएं उपलब्ध होती हैं। दूसरा, विभाजन के कारण समाज में विभिन्न लोगों एवं समूहों में पारस्परिक निर्भरता बढ़ती है, वे परस्पर संबंध हो जाते हैं। पारस्परिक निर्भरता निर्भरता वाली व्यवस्था को इमाइल दुर्खीम सावयवी एकता कहते हैं। जो पारस्परिक निर्भरता है उसी को इमाइल दुर्खीम सावयवी एकता कहते हैं। यानी कि प्राचीन समय में श्रम विभाजन अधिक गतिशील नहीं था। ये जो प्राचीन समय था उसमें हमारा श्रम विभाजन गतिशील नहीं था, ठीक है, फिर भी समाज एकता था, फिर भी समाज में जो है एकता थी। इस प्रकार दुर्खीम के द्वारा दिए गए प्रकारात्मक विश्लेषण के आधार पर हम कह सकते हैं कि सामाजिक व्यवस्था की प्रत्येक इकाई के प्रकार की खोज कर सकते हैं। दुर्खीम का प्रकार्यवाद में आने वाला समाजशास्त्रियों के प्रकार से भिन्न है। जो दुर्खीम का जो प्रकार्यवाद है वह अन्य समाजशास्त्रियों से आने वाला भिन्न है और जो जो स्थान रखता है उनका प्रकार के विश्लेषण का ढंग निराला है। इमाइल दुर्खीम के प्रकार का ढंग निराला है, क्योंकि जो सामाजिक व्यवस्था को इकाइयों के प्रकारों को ढूंढता है, ढूँढने में हमारा जो मार्ग प्रस्तुत करता है तथा दुर्खीम को एक प्रकार के रूप में प्रतिस्थापित करता है।